आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि क्लोजिंग स्टॉक को आप मैनुअली कैसे ऐड कर सकते हैं Tally Prime में। मान लीजिए कि आपका जो वर्क है, जो बिज़नेस है वो बीच में स्टार्ट हुआ है, जहाँ पे कि आप पहले वर्क जो है मैनुअली करते थे, बाद में सिस्टमेटिकली आप करने लगे और आपको क्लोजिंग स्टॉक डालना है Tally Prime में। तो गेटवे ऑफ Tally से मैं आपको शो करती हूँ। बैलेंस शीट को ओपन करके under profit and loss account में आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको क्लोजिंग स्टॉक शो नहीं हो रहा है। क्यों नहीं हो रहा है? तो सबसे पहले हमें क्या करना है, क्लोजिंग स्टॉक का हम लेजर क्रिएट करेंगे। तो गेटवे ऑफ Tally से हमें क्रिएट पे जाना है, then laser पे हम जाएंगे एंड यहीं से हम क्लोजिंग स्टॉक या फिर आप स्टॉक जैसे भी आपको कंफर्टेबल हो उस तरीके से लेजर को आप अंडर स्टॉक इन हैंड में क्रिएट करेंगे। अब यहाँ पे हमने लेजर को क्रिएट कर लिया है और अब इसमें हमें ऐड करना है क्लोजिंग स्टॉक। तो बैलेंस शीट को ओपन करके मैं आपको शो करती हूँ। Under profit and loss account में आप देखेंगे क्लोजिंग स्टॉक जो है अब शो हो रहा है, लेकिन यहाँ पे जो वैल्यू है क्लोजिंग स्टॉक की वो शो नहीं हो रही है, वो हमें अभी मैनुअली ऐड करना है। तो गेटवे ऑफ Tally से हम ऑल्टर पे जाएंगे और यहाँ से हम मैनुअली ऐड करेंगे। तो डेट हम चेंज कर लेते हैं एक चार तेईस से लेके जो भी डेट का आपको सेट करना है, जिस भी फाइनेंशियल ईयर का, वो आप कर सकते हैं। ऑल्टर में, लेजर में एंड then क्लोजिंग स्टॉक आप यहाँ देख सकते हैं। ओपनिंग बैलेंस देखिए फर्स्ट अप्रैल 2023 है और जो क्लोजिंग है, क्लोजिंग डेट जो है वो thirty first of March two thousand twenty four का मैं ले रही हूँ। तो इसमें हमें मान लीजिए कि क्लोजिंग स्टॉक वन लाख था तो वन लाख हम कर लेंगे और उसको हम सेव कर लेंगे। अब यहाँ से ओपन कर लेंगे अगेन हम बैलेंस शीट और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में जाएंगे और उसके बाद यहाँ पे जो क्लोजिंग स्टॉक है, आप देखिए जो क्लोजिंग स्टॉक है आपको वन लाख शो हो रहा है। अगर आपको फिर भी नहीं शो होता है तो यहाँ से आप डेट चेंज करेंगे, तो डेट चेंज करने के बाद आपको ये बैलेंस जो है वो शो होने लगेगा। तो आपको ध्यान रखना है जब भी आप क्लोजिंग स्टॉक डालेंगे तो वहाँ पे डेट का ऑप्शन आता है, तो जिस भी डेट का आपको करना है, जिस भी फाइनेंशियल ईयर का करना है, वो आप डेट वहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो इस तरीके से Tally Prime में आप क्लोजिंग स्टॉक बैलेंस जो है वो मैनुअली ऐड कर सकते हैं Tally Prime में। Thank you for watching, keep watching.